दोस्तों, आप देख रहे हैं 400 स्पेलिंग का वीडियो सीरीज़, जिसके अंदर का यह चौथा वीडियो है। दोस्तों, पहले वीडियो में मैंने बताया था कि इन 400 स्पेलिंग का जो वीडियो सीरीज़ का जो वीडियो है, ये चार पार्ट में बनेगा। लेकिन दोस्तों जैसे जैसे मैं वीडियो बनाते जा रहा हूँ वैसे वैसे इसके अंदर पता चल रहा है कि ये चार भागों में मैं कंप्लीट नहीं कर पाऊँगा इसे। इसे मैं लगभग सात या आठ भागों में कंप्लीट करूँगा। स्पेलिंग्स के बारे में मैं, मैं आपको बता दूं कि जो 400 स्पेलिंग्स हैं, ये ऐसे स्पेलिंग्स हैं कि जिसके बिना आप ना ही बातचीत कर सकते हैं, ना ही पढ़ सकते हैं, ना ही लिख सकते हैं। बहुत ही बेसिक स्पेलिंग्स हैं। हो सकता है कि इसमें से कुछ आपको आते हो, लेकिन दोस्तों आज का जो वीडियो है, चौथा भाग जो है, इसके अंदर कुछ ऐसे स्पेलिंग्स हैं, थोड़े कठिन स्पेलिंग्स हैं कि जो आपको सीखना जरूरी है। पहले के तीन भागों में ऐसे स्पेलिंग्स थे कि जो मतलब कि काफ़ी आसान थे, कि जो बहुत ही बेसिक में जरूरत पड़ती थी। इसके अंदर बहुत ही कम मात्रा में लेकिन थोड़े कठिन शब्द इस वीडियो में आए हुए हैं। तो आइए दोस्तों इसकी शुरुआत करते हैं। मैं हर एक शब्द उच्चारण करके स्पेलिंग के साथ हिंदी में उसके अर्थ बताऊंगा। D O E S does, does मतलब होता है कर देता है। D O E S does. Don't, D O N T don't, don't जो है वो डू नॉट का शॉर्ट फॉर्म है। डोंट, डोंट को हम हिंदी में कहते हैं नहीं। D O N T don't. F A S T fast, fast का मतलब होता है उपवास, या इसका दूसरा मतलब होता है तेज। F A S T fast. F I V E five, five का मतलब होता है पाँच, नंबर पाँच। F I V E five. F O U N D found, found मतलब होता है मिल गया। F O U N D found. G A V E gave, gave मतलब होता है दिया। किसी को कोई चीज़ देते हैं तो दे दिया गया होता है तो उसे गेव कहते हैं। G A V E gave. G O E S goes, goes मतलब होता है जाता है। G O E S goes. Green, G R double E N green, green मतलब होता है हरा, हरा रंग। G R double E N green. Off, O double F off, off मतलब होता है बंद। O double F off.
Pull, P U double L, pull. Pull मतलब होता है खींचें। P U double L, pull. R E A D, read. Read मतलब होता है पढ़ना। R E A D, read. R I G H T, right. Right मतलब होता है सही। R I G H T, right. S I N G, sing. Sing मतलब होता है गाओ या फिर गाना। S I N G, sing. S I T, sit. Sit मतलब होता है बैठिए। S I T, sit. S L double E P, sleep. Sleep मतलब होता है नींद, निंद्रा, सोना। S L double E P, sleep. Tell, T E double L, tell. Tell मतलब होता है कहना। T E double L, tell. Their, T H E I R, their. Their का मतलब होता है उनके, उनकी या फिर जो अपने, मतलब कि सेंटेंस में देयर का इस्तेमाल किस स्थिति में हो रहा है उसके आधार पर इसके अर्थ जो है वो चेंज होते रहते हैं। T H E I R, their. These, T H E S E, these. These मतलब होता है इन, इन्हें, बहुवचन के लिए यूज में होता है। These, T H E S E, these. Those, T H O S E, those. Those मतलब होता है उन या उनके, वे, ये भी बहुवचन के लिए यूज में होता है। T H O S E, those. Upon, U P O N, upon. Upon का मतलब होता है के ऊपर या फिर पर। पर मतलब कि ये भी ऊपर वाला पर, जैसे बोलते हैं ना हम उस पर, तो ये पर मतलब ऊपर वाला पर। U P O N, upon. U S, us. Us मतलब होता है हम, हमें। U S E, use. Use मतलब होता है उपयोग या प्रयोग। U S E, use. Very, V E R Y, very. Very मतलब होता है बहुत, अति। V E R Y, very.
Wash, W A S H, wash. Wash मतलब होता है धुलाई करना। W A S H, wash. W H I C H, which. Which मतलब होता है कौन से, कौन सा या फिर जो। Why, W H Y, why. Why मतलब क्यों या फिर किस लिए। W H Y, why. W I S H, wish. Wish मतलब होता है तमन्ना, इच्छा या प्रार्थना करना। W O R K, work. Work मतलब होता है काम या कार्य। W O R K, work. W O U L D, would. Would मतलब होता है होना, जो होना चाहता है। सेंटेंस के हिसाब से ये भी, इसके अर्थ भी चेंज होते हैं। W O U L D, would. Write, W R I T E, write. Write मतलब होता है लिखना। इसमें डब्ल्यू जो है वो साइलेंट है, इसे हम राइट पढ़ते हैं, राइट नहीं पढ़ते हैं। W R I T E, write. Your, Y O U R, your. Your मतलब होता है आपका या फिर तुम्हारा, तुम्हारे, इस तरह से। Y O U R, your. Then, T H A N, then. Then मतलब होता है से। T H A N, then. T I M E, time. Time मतलब होता है समय। T I M E, time. W A T E R, water. Water का मतलब होता है पानी। W A T E R, water. Way, W A Y, way. Way मतलब होता है मार्ग, रास्ता। W A Y, way. A N O T H E R, another. Another का मतलब होता है एक और। A N O T H E R, another. Answer, A N S W E R, answer. Answer मतलब होता है उत्तर। A N S W E R, answer. Back, B A C K, back. Back मतलब होता है वापस या पिछली तरफ। B A C K, back.
Boy, B O Y boy, boy मतलब होता है लड़का, B O Y boy, boy मतलब होता है लड़का। About, A B O U T about, about मतलब होता है के बारे में, A B O U T about. Better, B E double T E R better, better मतलब होता है बेहतर, B E double T E R better. Bring, B R I N G bring, bring मतलब होता है लाओ, B R I N G bring. Carry, C A double R Y carry, carry मतलब होता है ले जाना, C A double R Y carry. Clean, C L E A N clean, clean मतलब होता है स्वच्छ, C L E A N clean. Cut, C U T cut, cut मतलब होता है कट गया हो, कटना या फिर कटौती के इस, इन सब के अर्थ होते हैं cut, C U T cut. Done, D O N E done, done मतलब होता है किया हुआ, D O N E done. Draw, D R A W draw, draw मतलब होता है खींचना या चित्र बनाना, D R A W draw. Drink, D R I N K drink, drink मतलब होता है पेय या फिर पीना, D R I N K drink. Eight, E I G H T eight मतलब होता है आठ, E I G H T eight. Fell, F A double L fell, fell मतलब होता है गिरना, F A double L fell. F A R far, far मतलब होता है दूर, F A R far. Full, F U double L full, full मतलब होता है पूर्ण या पूरा, F U double L full. Got, G O T got, got मतलब होता है मिल गया, G O T got. Grow, G R O W grow, grow मतलब होता है बढ़ना, G R O W grow. Hot, H O T hot, hot मतलब होता है गरम, H O T hot. Hold, H O L D hold, hold मतलब होता है पकड़ या अधिकार, H O L D hold.
Hurt, H U R T, hurt. Hurt मतलब होता है चोट, पीड़ा या कष्ट। H U R T, hurt. K double E P, keep. Keep मतलब होता है रखना। K double E P, keep. Kind, K I N D, kind. Kind मतलब होता है मेहरबान, प्रकार, दयालु या तरह। ये चार अर्थ एक ही शब्द के होते हैं काइंड के। K I N D, kind. Laugh, L A U G H, इसमें जी जो है, जी एच जो है, ये साइलेंट टाइप के होते हैं। लाफ बोलते हैं इसको। L A U G H, laugh. Laugh मतलब होता है हंसना। Light, L I G H T, light. Light मतलब होता है रोशनी, प्रकाश। L I G H T, light. Myself, M Y S E L F, myself. Myself मतलब होता है स्वयं या फिर खुद। Myself, M Y S E L F. Nine, N I N E, nine. Nine मतलब होता है नौ। N I N E, nine. Never, N E V E R, never. Never मतलब होता है कभी नहीं। N E V E R, never. Seven, S E V E N, seven. Seven मतलब होता है सात। S E V E N, seven. Only, O N L Y, only. Only मतलब होता है केवल। O N L Y, only, केवल। Own, O W N, own. Own मतलब होता है अपना या खुद का। O W N, own. Pick, P I C K, pick. Pick मतलब होता है चयन या चुनना। Pick, P I C K, pick. Shall, S H A double L, shall. Shall मतलब होता है करेगा, भविष्य काल का सूचक क्रिया है ये। S H A double L, shall. Six, S I X, six. Six मतलब होता है छः। S I X, six. Show, S H O W, show. Show मतलब होता है प्रदर्शन करना या फिर दिखाना। S H O W, show. Small, S M A double L, small. Small मतलब होता है छोटा। S M A double L, small.
Ten, T E N ten, ten मतलब होता है दस, T E N ten. S T A R T start, start मतलब होता है शुरू या शुरुआत करना, S T A R T start. Together, T U G E T H E R together, together का मतलब होता है साथ में या एक साथ, T U G E T H E R together. Warm, warm मतलब होता है गरम, W A R M warm, warm का दूसरा अर्थ होता है हार्दिक, W A R M warm. Try, T R Y try मतलब होता है प्रयत्न या कोशिश करना, T R Y try. Today, T U D A Y today, today का मतलब होता है आज, आज का दिन, T U D A Y today. तो दोस्तों ये थे मेरे 78 वर्ड्स
कि जिसके बिना English हमारी अधूरी रह जाती है। ये शब्दों को आपको याद होना और आपको आना बहुत ज़रूरी है अगर आप English में बातचीत करना चाहते हैं, English को पढ़ना चाहते हैं या फिर लिखना चाहते हैं। बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट शब्द हैं। दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए, लाइक कीजिए और शेयर करना ना भूलिएगा, क्योंकि शेयर करने से इसका फ़ायदा और भी लोग उठा सकते हैं आपके ज़रिए। और दोस्तों सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसके आने वाले भाग में जल्द ही बनाऊंगा और यहाँ पर पब्लिश करूंगा। धन्यवाद दोस्तों, बाय।